सफेद दाग से परिशान हैं तो ऐसे में आज की वीडियो आपके लिए बहुत खास रहने वाले हैं क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पांच घरील उपचार बताने वाला हूं अब आप अगर तुलसी के पत्ते 7-8 ले रहे हैं तो नीबू के रसकी 3-4 बूंदे ही प्रयाप्त हैं तुलसी के पत्तों का अच्छे से पेस्ट बना लीजिए उसमें 3-4 नीबू के रसकी ड्रॉप्स डाल लीजिए इस पेस्ट को आपको आपके सफेद दाग वाले हिस्से पे लगाना है और 10-15 मिनट के लिए छोड़ देना है जर तक यह सूख जाता है उसके बाद इसे वाश कर लेना है इससे जो आपके सफेद दाग की स्किन है वो धीरे धीरे आपके बॉड़ी के नॉर्मल स्किन कलर में आ जाएगी reason है तुलसी के अंदर आपको antibacterial, antiviral और antifungal properties मिलती है जो आपकी स्किन को किसी भी तरीके के infection से तो बचाती ही है साथी साथ melon के pigment को भी boost देती है तो इस home remedy से आप अपने सफेद दाग को ठीक कर सकते हैं दूसरी home remedy है red clay with ginger juice यहाँ पर आपको लाल मिटी लेनी है आप online मंगा सकते हैं offline भी ले सकते हैं और इसके अंदर आपको अधरक के रस को मिलाना है अधरक के अंदर आपको anti-inflammatory properties मिलती है साथी साथ यह आपके blood flow को भी improve करता है ताकि जो आपका affected area है जहाँ पर blood flow अच्छे से नहीं हो रहा वहाँ भी blood flow हो और जब blood flow अच्छे से होगा तो जो nutrients की कमी हो रही है आपकी skin के उस हिस्से में वो भी fulfill हो जाती है और साथी साथ red clay के अंदर copper की मातरा बहुत अच्छे होती है इन जनरल हमें सफिद दाग रोगियों में देखने को मिलता है कि उनके शरीर में copper की deficiency होती है तो ऐसे में red clay और ginger juice का paste आपके लिए बहुत फायदे मंद हो सकता है आप इस paste को अपने white patches पर लगाएं और 10-15 मिनिट के लिए छोड़ दें उसके बाद जब यह सूख जाता है तो इसको normal पाने से या liquid warm water से दोएं आपके सफेद दग ठीक होने के chances बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे इसके बाद तीसरा घरी लुपचार जो आप अपना सकते हैं वो है walnut walnut यानि अकरोट लेना है तीन से चार अकरोट लेना है इसको अच्छे से piece लेना है और इसके अंदर आप शहद मिला सकते हैं शहद मिलाने के बाद आप इस paste को अपने सफेद दग वाले हिस्से पर लगा कर छोड़ दें जब तक यह हलका सा सूखता है उसके बाद इसको आप वाश कर सकते हैं नॉर्मल पानी से ये liquid warm water से वही आप तीन से चार अखरोट डेली बेसिस पर खा भी सकते हैं इनके अंदर आपको omega 3 fatty acid मिलता है copper की मातरा भी बहुत अच्छी होती है नंबर फोर्थ remedy जो आप apply कर सकते हैं उसमें भी copper बहुत important role play करता है क्योंकि vitiligo patient में copper की deficiency होती है जिसकी वज़े से melon का pigment और जादा कम हो जाता है तो ऐसे में अगर आप copper की बरतनों में पानी store करते हैं और copper की बरतनों से ही पानी पीते हैं तो जो शरीर में copper के deficiency हैं उसे आप इस तरीके से fulfill कर सकते हैं इसके बाद fifth home remedy जो आप apply कर सकते हैं वो है पपीता आप पपीता खा भी सकते हैं कच्छा आप उसका juice बना कर पी सकते हैं आपकी melon pigment को boost देता है इसके साथ आप पपीता को चोटे चोटे टुकडों में काट कर अपने सफेद दाग वाले हिस्से पर लगा सकते हैं या फिर इसको mash करकर इसका paste बना सकते हैं और उसे सफेद दाग वाले हिस्से पर लगा कर 10-15 मेट के लिए छोड़ सकते हैं उसके बाद आप इसे wash कर लें और ऐसा करने से जो आपके सफेद दाग बढ़ रहे हैं वो कम होंगे और जो सफेद दाग वाला हिस्सा है वो दीरे-दीरे skin color लेने लगेगा इन 5 घरे लूप चार की मदद से आप अपने सफेद दाग को बिलकुल ठीक कर सकते हैं यहाँ पर मैं आपको एक advice देना चाहूँगा कि 5 घरे लूप चार को apply ना करें कोशिश करें एक ही घरे लूप चार पर stick रहें और लंबे समय तक उसे चलाएं कम से कम 40 दिन 50 दिन तक चलाएं अगर आपको results अच्छे मिल रहे हैं तो उसे आगे continue करें अगर results अच्छे नहीं मिल रहें तो आप उसे hold करकर दूसरी home remedy apply कर सकते हैं और दिन में कम से कम इसे 3-4 बार जरूर apply करें और यहां एक चीज और बहुत important हो जाती है कई लोगों को लगता है कि घरी लूप चार के मदद से ही हम सफेदा को ठीक कर सकें तो ऐसा नहीं है treatment required रहता है क्योंकि यह एक autoimmune disorder है यह किसी तरीके का infection नहीं है यह किसी तरीके का fever नहीं है जो आप घर पर ही ठीक कर लें यहां आपका ही immune system जो आपको बीमारियों से बचाता है जो आपके लिए लड़ता है वो अभी आपको नुकसान पहुंच जा रहा है तो उसको modulate करना बहुत जरूरी हो जाता है और उसमें मदद करता है भारत होमेपैथी का customized homeopathic treatment तो आप भारत होमेपैथी की doctor team से consult कर सकते हैं आप अपने white patches की photos screen पर दियेगे number पर whatsapp कर सकते हैं हमारे doctor की team खुद आपसे contact करेगी और आपको एक proper advice देगी तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को like और share जरूर केज़ेगा और ऐसे ही informative वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लिजेगा Thank you for watching